हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लेके आई हूँ काढ़े की रेसिपी। और ये काढ़ा ना सिर्फ बड़ों के लिए बल्कि बच्चों के लिए भी लेके आई हूँ। काढ़ा हमारे आयुर्वेद में औषधीय गुणों से भरपूर माना जाता है और इस कोरोना काल में आप इस काढ़ा को लेके अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं। और ये काढ़ा पीने से सर्दी, जुकाम, सिर दर्द आपसे कोसों दूर रहेगा और इस काढ़ा को आप अपनी दिनचर्या में भी शामिल कर सकते हैं। और ये काढ़ा पीने से आपके इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा। ये घर के ही सारे मसालों से बना हुआ है तो ये शरीर में बहुत ही फ़ायदा भी करता है। तो चलिए फिर बनाते हैं। काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन को गर्म करेंगे। जब ये पैन गर्म हो जाएगा तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इस गर्म पैन में हम डालेंगे एक चम्मच सौंफ। आप छोटी साइज़ वाली सौंफ या बड़ी साइज़ वाली कोई भी सौंफ ले सकते हैं। सौंफ इसलिए एक चम्मच ले रहे हैं क्योंकि सौंफ की तासीर ठंडी होती है, इसमें बहुत सारे पाचक तत्व पाए जाते हैं और ये काढ़ा गर्म होता है, इसलिए सौंफ की क्वांटिटी हमेशा एक चम्मच रखें, ज़्यादा रखें। और ये बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगी। अब इसमें हम डालेंगे चार लौंग। लौंग में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। अब इसमें डालेंगे चार गोल मिर्च। गोल मिर्च को साबुत लेना है, तोड़ के नहीं लेना है, क्योंकि तोड़ के लेने से ये काढ़ा बहुत तीखा हो जाएगा और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बच्चे लोग पसंद नहीं करेंगे तीखा काढ़ा। अब देखिए, हमें इस तरह से सौंफ को गर्म कर लेना है। गर्म करने से सौंफ का फ्लेवर पूरी इन्हेंस होके आता है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब एक बर्तन में हमें एक गिलास पानी गर्म करना है। मैं यहाँ पे दो लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए एक गिलास पानी ली हूँ। अब इसमें हमने जो मसाले को गर्म करके रखा था उसे डाल देंगे। अब इस पानी में डालेंगे एक तेज़पत्ता को तोड़ के। तेज़पत्ता के भी अपने गुण होते हैं। तेज़पत्ता काढ़ा में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है, इसलिए आप तेज़पत्ता को ज़रूर डालें। और ये सारे मसाले हमारे किचन में आसानी से मिल जाते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक टुकड़ा दालचीनी का। दालचीनी पाचन में बहुत मदद करता है। है दालचीनी का एक बहुत बड़ा फ़ायदा यह है कि इसे लेने से आपकी जुकाम की समस्या दूर हो जाएगी। अब इसमें हम डालेंगे एक टुकड़ा अदरक। अदरक को कूट के डालना है। अदरक के फ़ायदे तो आप सभी जानते होंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तुलसी पत्ता। तुलसी एक ऐसे दिव्य औषधि वाला पौधा है जो कई तरह के मर्ज की दवा साबित होता है और हमारे आयुर्वेद में तुलसी का बहुत ज़्यादा महत्व भी है। आप इसे खाली पेट में चूस भी सकते हैं। इसे सर्दी खांसी से राहत में मिलती है और इम्यून सिस्टम बेहतर होता है। अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी गुणों का भंडार है। हल्दी सेहत के लिए कई रूपों में गुणकारी मानी जाती है और यही वजह है कि इसका प्रयोग हम रोज़ाना भोजन में करते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा एंटीबायोटिक भी होता है। अब इस काढ़ा में हम डालेंगे एक टमाटर। टमाटर मैं यहाँ पे इसलिए डाल रही हूँ कि ये काढ़ा बच्चों के लिए बना रहे हैं और बच्चे काढ़ा का नाम सुनते ही फेस बनाने लगते हैं और पीना नहीं पसंद करते हैं कि काढ़ा का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। इसलिए मैं यहाँ पे टमाटर डाल रही हूँ कि टमाटर डालने से काढ़ा का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है और पोषक तत्व की दृष्टि से टमाटर बेहद खास है। इसमें विटामिन ए और सी बड़ी मात्रा में पाया भी जाता है और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा जोरदार बनता है।
अब इस काढ़ा को उबलने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ दें। कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए यदि आप अपना ख्याल खुद रख रहे हैं तो आप काढ़ा को ज़रूर शामिल करें। और काढ़ा न केवल गले की खराश और जुकाम को दूर करने में मदद करता है, बल्कि यह इम्यून सिस्टम को भी बहुत स्ट्रॉन्ग करता है। और काढ़ा कोरोना वायरस के खतरे को दूर करने में बहुत ज़्यादा लाभदायक भी है। और इन दिनों कोरोना वायरस की दूसरी बड़ी लहर तेज़ी से फैल गई है और ये बच्चों को प्रभावित कर रही है, तो आप इस काढ़ा को बच्चों को ज़रूर बना के दें। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और ठंडा होने के लिए थोड़ी देर छोड़ दें। अब ये काढ़ा ठंडा हो गया है। अब दाल मिक्स करने वाला से इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है कि टमाटर का पूरा खट्टापन काढ़ा में आ जाए। और आज मैं आपको अदरक का एक ऐसा फ़ायदा बताऊंगी जो शायद आपको नहीं पता होगा। इसमें बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व हैं जो हमारे किडनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और हमारे सर दर्द के लिए भी बहुत फ़ायदा होता है। अब देखिए ये पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो गया। अब इसे हम छन्नी से छान लेंगे। अब ये काढ़ा बन के रेडी हो गया। अब इसे हम कप में निकाल लेंगे। जब भी आप काढ़ा पिएँ तो थोड़ा गर्म ही पिएँ। यदि आपके बच्चे हनी डाल के पीना पसंद करते हैं तो आप एक चम्मच इसमें हनी भी डाल सकते हैं या फिर थोड़ी सी नमक। इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है क्योंकि टमाटर डाला हुआ है तो बच्चे भी शौक से पीना पसंद करते हैं। और आप इस काढ़े को खाली पेट भी पी सकते हैं या फिर दो बिस्किट खा के भी पी सकते हैं। दोस्तों, अब ये काढ़ा बन के रेडी हो गया। आप इस काढ़े को दिन में दो बार ले सकते हैं और इस काढ़े को आप खुद भी ले सकते हैं और बच्चे को भी दे सकते हैं। बच्चे ना नहीं करेंगे क्योंकि इसमें गुण के साथ टेस्ट भी है और इस काढ़े को आप रेगुलर ले सकते हैं। न इस काढ़े को लेने से आपके पेट में जलन होंगे और न मुंह में छाले पड़ेंगे। और इस काढ़े को पी के आप कोरोना वायरस से सुरक्षित रख सकते हैं अपने आप को। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।